हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों आज की वीडियो में हम क्लास इलेवेंथ chemistry में यूनिट थ्री में परमाणु त्रिज्या को समझेंगे कि ये परमाणु त्रिज्या क्या होती है, इस परमाणु त्रिज्या का आवर्त में क्या प्रभाव पड़ता है, जब आवर्त में हम बाएं से दाएं जाते हैं आवर्त सारणी में तो इस पर क्या प्रभाव पड़ता है, और यदि इस परमाणु त्रिज्या की बात करें तो वर्ग में यदि हम ऊपर से नीचे की ओर चलते हैं तो क्या प्रभाव पड़ता है। इन सभी चीजों को बहुत डीपली समझने वाले हैं। तो दोस्तों आपको पूरा वीडियो को देखना है, कहीं स्किप नहीं करना है। और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें, है ना। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं परमाणु त्रिज्या। तो दोस्तों परमाणु त्रिज्या, अब दोस्तों त्रिज्या नाम का तो हमने शब्द कई दिन से टेंथ में हमने कई बार पढ़ा है और बहुत पहले से पढ़ के आ रहे हैं। त्रिज्या क्या होती है? तो दोस्तों त्रिज्या क्या होती है, जो वृत्त होता है, क्या होता है, वृत्त होता है, उसके केंद्र से जो परिधि होती है उस केंद्र से परिधि तक की दूरी को हम क्या बोलते हैं, त्रिज्या बोलते हैं। ये चीज तो आपको क्लियर है। लेकिन अब क्या है, ये परमाणु त्रिज्या है। क्या है, परमाणु त्रिज्या है। तो आपको दोस्तों पता है कि जो परमाणु होता है कुछ इस टाइप से गोलाकार होता है, ये आपको पता है, परमाणु इस टाइप का गोलाकार होता है जिसका नाभिक सेंटर में होता है, है ना। तो दोस्तों जो परमाणु होता है उसका जो नाभिक होता है वो नाभिक ही उसका केंद्र कहा जाता है। क्या कहा जाता है, उसका केंद्र, है ना। तो जो परमाणु हो गया, इस परमाणु के नाभिक से अंतिम कोश तक की दूरी, मान के चलो अंतिम कोश आपका ये है, तो परमाणु के नाभिक से जो अंतिम कोश तक की दूरी आपको ये दिख रही है, ये क्या कहलाएगी, त्रिज्या कहलाएगी। अब दोस्तों यदि मान के चलो इसका जो अंतिम कोश है वह ये है, है ना, तो ये जो त्रिज्या होगी फिर वो क्या कहलाएगी, इधर से इधर तक की कहलाएगी। मतलब ये इधर से इधर तक की जो त्रिज्या है मतलब वो त्रिज्या कहलाएगी, है ना। तो ध्यान रखना, है ना। अब यदि इसमें और नाभि और अंतिम कोश और कोश हैं, है ना, तो इधर से लेकर इधर तक की जो त्रिज्या है वो कहलाएगी, है ना। तो ध्यान रखना दोस्तों कि जो परमाणु होता है उसके नाभिक से जो अंतिम कोश तक की दूरी होती है उसे हम क्या बोलते हैं, परमाणु त्रिज्या, ठीक है। जैसे इसकी परमाणु, जैसे इस वाले की बात करें तो इसकी परमाणु त्रिज्या ही है। अगर इस वाले की बात करें तो इधर से लेकर इधर तक की परमाणु त्रिज्या होगी, है ना। इस वाले की अगर बात करें तो इधर से लेकर इधर तक की परमाणु त्रिज्या होगी। तो सीधी सी बात आपकी दोस्तों मेरी कहने की यही है कि परमाणु का जो नाभिक होता है उसके नाभिक से जो अंतिम कोश तक की दूरी होती है उसे ही हम क्या बोलते हैं, परमाणु त्रिज्या, ठीक है। अब अब बात करें दोस्तों परमाणु त्रिज्या के प्रकार की, तो दोस्तों जो परमाणु त्रिज्या है वो दो, दो प्रकार, एक होती है धनायन की त्रिज्या, ठीक है, धनायन की त्रिज्या, है ना, और दूसरी क्या होती है? ऋणायन की त्रिज्या, ठीक है। ये ऋणायन की त्रिज्या, ये त्रिज्या दो प्रकार की होती है। अब ये धनायन और ऋणायन की त्रिज्या क्या है? तो दोस्तों जैसे मान के चलो आपको ये पता है ये धनायन है, क्या है ये? धनायन है। तो इस जो धनायन है, इस धनायन के नाभिक से जो अंतिम कोश तक की दूरी होगी उसे हम क्या बोलेंगे? धनायन की त्रिज्या, ठीक है। अब जैसे कैसे आपको पता है इसका परमाणु क्रमांक सोडियम का कितना होता है? 11 होता है। कितना होता है? 11 होता है। लेकिन इस पर एक प्लस लगा हुआ है, इसका मतलब क्या है? इसने एक इलेक्ट्रॉन का दान कर दिया। जब एक इलेक्ट्रॉन का दान कर दिया तो इसके पास टोटल कितने इलेक्ट्रॉन बचे? 10 इलेक्ट्रॉन बचे। कितने इलेक्ट्रॉन बचे? 10 इलेक्ट्रॉन बचे। अब इन इलेक्ट्रॉनों को यदि हम भरें तो आपको पता है पहले कोष में कितने इलेक्ट्रॉन भराते हैं? दो, तो ये दो भर दिए। दूसरे कोष में कितने इलेक्ट्रॉन भराते हैं? आठ भराते हैं, तो दो, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, ठीक है। तो हमें क्या करना है, इसकी त्रिज्या बताना है, इस धनायन की त्रिज्या क्या है। तो आपको पता है ये धनायन, ये परमाणु का क्या है? नाभिक है। तो इस नाभिक से अंतिम कोष कौन सा है? ये वाला कोष है जिसमें आठ इलेक्ट्रॉन है। तो इधर से लेकर जो इधर तक की जो त्रिज्या होगी वो क्या कहलाएगी? धनायन की त्रिज्या। समझ में आपको आ गया होगा। अब दोस्तों यदि ऋणायन की बात करें कि ऋणायन की त्रिज्या क्या होगी, है ना, तो जैसे मान के चलो ये सी एल माइनस है, है ना, तो इस ऋणायन का जो नाभिक है उस नाभिक से अंतिम कोष तक की जो दूरी होगी उसे हम क्या बोलेंगे? ऋणायन की त्रिज्या। जैसे आपको पता है दोस्तों जो क्लोरीन होता है इसका परमाणु क्रमांक कितना होता है? सत्रह होता है, ठीक है। लेकिन आपको पता है इस पे एक माइनस लगा है, मतलब एक इलेक्ट्रॉन इसने क्या किया? ग्रहण कर लिया। जब एक इलेक्ट्रॉन इसने ग्रहण कर लिया तो इसके पास जो इलेक्ट्रॉन की संख्या है वो सत्रह से कितनी हो गई? अठारह हो गई, ठीक है। तो अब पहले क्या करो, आप इन अठारह इलेक्ट्रॉनों को भर लो। तो आपको पता है पहले में कितने इलेक्ट्रॉन, दो भराते हैं तो ये भर दिए, दूसरे में आठ इलेक्ट्रॉन भराते हैं तो ये भर दिए। अब दस इलेक्ट्रॉन भरा गए, बचे कितने इलेक्ट्रॉन? क्योंकि अठारह भरने हैं तो आठ और बचे हैं, तो तीसरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन भराएंगे? आठ। ये इसका हमने कोष बना लिया। तो हमें पता है अंतिम कोष तक की दूरी है ना, तो ये इसका नाभिक है, इस नाभिक से इधर तक की जो दूरी होगी वो हमारी कहलाएगी त्रिज्या, है ना। लेकिन ये ऋणायन की निकाल रहे हैं तो ये कहलाएगी ऋणायन की त्रिज्या। तो ध्यान रखना, धनायन के नाभिक से अंतिम कोष तक की दूरी को धनायन की त्रिज्या और ऋणायन के नाभिक से अंतिम कोष तक की दूरी को ऋणायन की त्रिज्या हम कहते हैं, ठीक है। तो ये हमने दोस्तों परमाणु त्रिज्या को समझा। अब दोस्तों हम ये परमाणु त्रिज्या में आवर्तीता बता देते हैं कि जो परमाणु त्रिज्या में आवर्तीता होती है क्या होती है, ठीक है। आवर्तीता का मतलब दोस्तों ये है कि जो परमाणु त्रिज्या है कहाँ कम होती है कहाँ ज्यादा होती है, इतना सिर्फ मतलब है। तो देखते हैं, दोस्तों अब हम समझ लेते हैं परमाणु त्रिज्या में आवर्तिता। तो आवर्तिता को मैं समझा रहा हूं, आवर्तिता क्या होती है। आवर्तिता का दोस्तों सिर्फ इतना सा मतलब है कि जो परमाणु त्रिज्या है कहाँ बढ़ती है कहाँ घटती है। तो परमाणु त्रिज्या का बढ़ता और जो घटता क्रम होता है उसी को हम क्या बोलते हैं, आवर्तिता। ठीक है, तो सबसे पहले दोस्तों हम ये वर्ग में देखेंगे कि वर्ग में क्या होता है और फिर आवर्त में देखेंगे। तो इससे पहले दोस्तों आपको एक जानकारी देने चाहता हूं कि दोस्तों आपको एक चीज याद रखना है कि जो कक्षाओं में इलेक्ट्रॉन भराते हैं वो किस टाइप से भराते हैं। तो आपको पता है दोस्तों कक्षाओं में इलेक्ट्रॉन किस टाइप से भराते हैं। तो पहली कक्षा में आपको पता है कितने इलेक्ट्रॉन भराते हैं, दो भराते हैं। दूसरी में आठ भराते हैं, तीसरी कक्षा में आठ भराते हैं, चौथी कक्षा में अठारह, फिर अठारह और फिर बत्तीस। इस टाइप से दोस्तों इलेक्ट्रॉन भराए जाते हैं। ये क्रम आपको याद रखना है हमेशा। ठीक है, अब हम समझते हैं कि इसकी वर्ग में आवर्तिता क्या है। ठीक है, तो हम पहले देखेंगे वर्ग में, या फिर वर्ग को ही हम क्या बोलते हैं, समूह। ठीक है, तो वर्ग या समूह में। ठीक है, तो आप दोस्तों एक बात हमेशा याद रखना, आपको पता है, आपको ये चीज पता है वर्ग में ऊपर से नीचे की ओर चलते हैं। जैसे मान के चलो मैं एक वर्ग आपको बना के दिखाता हूं। जैसे ये क्या है हमारा हाइड्रोजन है, ये लिथियम है, ये सोडियम है और ये पोटेशियम और ये रुबिडियम और ये सीजियम और ये फ्रांसियम। आपको ये चीज पता है। तो दोस्तों आपको पता है हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक एक होता है, लिथियम का तीन होता है, सोडियम का ग्यारह होता है, इसका उन्नीस होता है, है ना। इस टाइप से ये बढ़ते जाते हैं। तो सीधी सी बात कहने की ये है कि जब हम ऊपर से नीचे की ओर चलते हैं तो परमाणु क्रमांक में क्या होती है, वृद्धि होती है। अब परमाणु क्रमांक में वृद्धि होती है तो क्या होता है दोस्तों, यहाँ पर जो उपकोष हैं, सॉरी कोष हैं, मतलब जो कक्षाएं हैं, उनकी संख्या में भी क्या होती है, वृद्धि होती है। कैसे, देखो आपको पता है हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक कितना है, एक है। हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक एक है। तो यदि हम इस एक इलेक्ट्रॉन को भरें तो सबसे पहले आपको देखो ये नाभिक हुआ, इसको भरेंगे तो आपको पहली कक्षा में ही भरा जाएगा, क्योंकि पहली कक्षा में अधिकतम कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, दो होते हैं। लेकिन इसके पास एक इलेक्ट्रॉन है तो ये एक इलेक्ट्रॉन पहली कक्षा में भरा जाएगा। ठीक है, अगर हम लिथियम के तीन इलेक्ट्रॉनों को भरें, है ना, तो पहली कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन भराएंगे, दो भराते हैं। केवल कितने बचा भराएंगे, दो भर जाएंगे, तो ये दो इलेक्ट्रॉन भर दिए। अब जो तीसरा इलेक्ट्रॉन बना, बचा है उसको भरने के लिए कोई अलग से कक्षा बनानी पड़ेगी, है ना, तभी तो भराएगा, क्योंकि इसमें तो भराएगा नहीं, क्योंकि इसमें दो इलेक्ट्रॉन भराती है। ठीक है, तो देखो दूसरा इलेक्ट्रॉन हमने इसको भरा तो ये हमें दूसरी कक्षा बनानी पड़ेगी। ठीक है, तो इसमें जो तीसरा इलेक्ट्रॉन है वो दूसरी कक्षा में भरा जाएगा, तो इस प्रकार से भराएगा। यदि हम सोडियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करें तो आपको पता है पहली कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन, ये नाभिक हुआ, पहली कक्षा में केवल कितने इलेक्ट्रॉन, दो भराएँगे, दूसरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन, आठ भराएँगे, और तीसरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन भराएँगे, देखो आठ और दो दस, ग्यारह हैं, तो ये ग्यारह इलेक्ट्रॉन, मतलब ग्यारहवा जो इलेक्ट्रॉन है तीसरी कक्षा में भराएगा। तो सीधी सी बात अगर हम कहें, यदि हम चलो पोटेशियम का और भर के बताते हैं, ये पोटेशियम इसका उन्नीस होता है, तो देखो यहाँ से आपको देखो उन्नीस इलेक्ट्रॉन भरना है तो पहले में आप दो भर दो, दूसरे में आप क्या भर दो, आठ इलेक्ट्रॉन भरा जाएँगे, तीसरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन भरा जाएँगे, ठीक है, तो आठ दस अठारह हो गया। अब चौथी कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन भरा है, वो चौथी कक्षा में भराएगा, ठीक है। तो हम इस प्रकार से देखा दोस्तों कि देखो परमाणु क्रमांक में वृद्धि हो रही है, तो परमाणु क्रमांक में वृद्धि हो रही है तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कक्षा मतलब कोषों की संख्या में भी वृद्धि हो रही है। अब कोषों की संख्या में वृद्धि हो रही है तो क्या आपको ये चीज समझ में आ रही है कि नाभिक से अंतिम कोष तक की दूरी बढ़ रही है? नाभिक से अंतिम कोष, देखो इसमें एक कोष है तो इसकी दूरी कम है, है ना। अब इसमें दो कोष है तो इसकी दूरी क्या है, कुछ बढ़ गई है। इसमें तीन कोष है तो इसकी कुछ दूरी और ज्यादा बढ़ गई है। इसमें चार कोष हैं तो इसकी दूरी कुछ और ज्यादा बढ़ गई है। तो कोषों की जो संख्या बढ़ रही है तो नाभिक से अंतिम कोष तक की दूरी भी क्या हो रही है, बढ़ रही है ना, है ना। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं दोस्तों कि वर्ग या समूह में जब हम ऊपर से नीचे की ओर चलते हैं तो परमाणु त्रिज्या में वृद्धि होती है, ठीक है। क्यों होती है? क्योंकि परमाणु क्रमांक बढ़ने के साथ साथ कोषों की संख्या में भी क्या हो जाती है, वृद्धि हो जाती है। तो इस बात को आपको हमेशा याद रखना। और दोस्तों ये एक वर्ग के लिए नहीं, आपके 18 वर्ग हैं, इन 18 वर्गों में ऐसा ही होता है, ठीक है। तो ध्यान रखना है, क्या इसकी थ्योरी हो जाएगी, क्या हो जाएगी, वर्ग में ऊपर से नीचे की ओर चलने पर परमाणु त्रिज्या में वृद्धि होती है, क्योंकि वर्ग में ऊपर से नीचे की ओर चलने पर परमाणु क्रमांक में वृद्धि होती है, ये क्लियर है, जिससे कोषों की संख्या मतलब जो कक्षा है उनकी संख्या में भी क्या हो जाती है, वृद्धि होती है। फलस्वरूप नाभिक से क्या होता है, अंतिम कोष तक की दूरी बढ़ती है, जिससे परमाणु त्रिज्या वर्ग में ऊपर से नीचे की ओर चलने पर बढ़ती है, जो आपको स्पष्ट रूप से दिख रहा है। I hope कि दोस्तों ये चीज आपको समझ में आ गई होगी। अब दोस्तों हम आवर्त की बात करते हैं। अब दोस्तों हम आवर्त में बात करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको मैं आवर्त सारणी में जो आपकी आवर्त सारणी है उसका एक आवर्त को लिखकर बताता हूं, ठीक है। तो मैं दूसरा आवर्त लिख रहा हूं, ठीक है। तो आपको पता है दोस्तों दूसरे आवर्त में पहला तत्व लिथियम है, फिर क्या है? बेरिलियम है। इसके बाद क्या है? बोरॉन है। इसके बाद क्या है? कार्बन, है ना, फिर नाइट्रोजन, फिर ऑक्सीजन और फिर फ्लोरीन, है ना, और फिर क्या है? नियॉन है। ये दोस्तों आपका पहला आवर्त मैंने बताया, चाहे तो आप आवर्त सारणी में देख सकते हो, ठीक है। आपको पता है इसका परमाणु क्रमांक तीन है, इसका चार है, इसका पांच है, इसका छह है, इसका सात, इसका आठ, नौ और इसका दस। कोई दिक्कत है? इतना पहले समझ लो, ये चीज आपको पता है। अब दोस्तों मैं क्या कर रहा हूं, पहले इनके जो इलेक्ट्रॉन है उनको आवर्त में भर रहा हूं, जो सॉरी कक्षाओं में भर रहा हूं, इसके बाद समझाता हूं, ठीक है। जैसे इसके तीन इलेक्ट्रॉनों को भरना है, ठीक है। तो देखो पहली कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन जाएंगे? दो जाएंगे। और जो दूसरी कक्षा है उस दूसरी कक्षा में कितना इलेक्ट्रॉन जाएगा? एक जाएगा। ये चीज आपको क्लियर है, ठीक है। अब दूसरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन जा सकते हैं, ये तो आपको पता है, ठीक है। तो इसमें पहली कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन जाएंगे? दो इलेक्ट्रॉन जाएंगे। और दूसरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन जाएंगे? दो जाएंगे, क्योंकि इसका परमाणु क्रमांक कितना है? चार है। अब दूसरी में आठ तक जा सकते हैं तो भरो, है ना। चलो इसके बाद दोस्तों मैं आगे आपसे बात करूं, थोड़ा सा इसको मैं बड़ा बना दे रहा हूं, ठीक है। ये मैंने इसको थोड़ा सा बड़ा बना दिया, ठीक है। चलो अब इसकी बात करें तो पहली कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन है दोस्तों? दो ही भराएंगे। और दूसरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन भर जाएंगे? तीन भर जाएंगे, क्योंकि इसमें पांच हैं तो तीन और दो पांच। इसकी बात करो तो पहली कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन? दो भर जाएंगे। और दूसरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन? चार भर जाएंगे, क्योंकि टोटल क्या है? छह है। इसमें पहली में दो भर जाएंगे, दूसरी में कितने भर जाएंगे? पांच भर जाएंगे। ऐसे ही हम इसकी बात करें तो पहली में दो और दूसरे में कितने भर जाएंगे? ठीक है, एक मिनट, पहली कक्षा में दो भर गए और दूसरी कक्षा में कितने? छह, ठीक है। तो इसमें क्या हो जाएगा? पहली कक्षा में दो, दूसरी में सात, और पहली कक्षा में दो, दूसरी में आठ, ऐसा चलेगा, ठीक है। तो हम इसमें देखो स्पष्ट रूप से देख रहे हैं कि परमाणु क्रमांक में देखो आवर्त में जब हम बाएं से दाएं चल रहे हैं, ये बाया हुआ और ये दाया हुआ, तो जब हम आवर्त में बाएं से दाएं की ओर चल रहे हैं तो देखो परमाणु क्रमांक में क्या हो रही है? वृद्धि हो रही है। क्या परमाणु क्रमांक में वृद्धि हो रही है? क्या कोषों की संख्या में वृद्धि हो रही है? तो बिल्कुल नहीं हो रही। देखो क्यों नहीं हो रही? देखो इसमें दो कोष, इसमें भी दो कोष, इसमें भी दो कोष, इसमें भी दो कोष, मतलब कक्षाएं, सब में दो दो कक्षाएं हैं। तो क्या कोषों की संख्या में वृद्धि हो रही है? बिल्कुल नहीं हो रही। अब कोषों की संख्या में वृद्धि नहीं हो रही, लेकिन कोषों में इलेक्ट्रॉन की वृद्धि तो हो रही। देखो दूसरे कोष में इसमें एक इलेक्ट्रॉन है, इसमें दो है, इसमें तीन है, इसमें चार, इसमें पांच, इसमें छह। ये चीज आपको पता है। तो आपको दोस्तों एक चीज पता है कि देखो नाभिक में क्या होता है? धनावेश होता है, और जो इलेक्ट्रॉन होते हैं उन इलेक्ट्रॉन पर क्या होता है? ऋणावेश होता है। इलेक्ट्रॉन पर क्या होता है? ऋणावेश होता है। तो नाभिक पर धनावेश और इलेक्ट्रॉन पर क्या? ऋणावेश।
इलेक्ट्रॉन पर क्या होता है? ऋणावेश होता है। तो क्या होता है, देखो कोषों की संख्या में वृद्धि नहीं हो रही, लेकिन इलेक्ट्रॉनों की संख्या में क्या हो रही है? वृद्धि हो रही है। तो इससे क्या होगा, इससे क्या होगा दोस्तों, आपको एक चीज पता है, प्लस और माइनस में हमेशा क्या होता है? आकर्षण होता है। प्लस और माइनस में हमेशा आकर्षण होता है। तो नाभिक में प्लस और ये जो बाहर इलेक्ट्रॉन घूम रहे हैं उस पर क्या? माइनस। तो देखो अब यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन है तो कम आकर्षण होगा, लेकिन इसकी बाहरी कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन है तो आकर्षण क्या होगा? ज्यादा होगा। इसकी बाहरी कक्षा में तीन इलेक्ट्रॉन है तो आकर्षण और ज्यादा होगा, चार है तो और ज्यादा होगा, पांच है तो और ज्यादा होगा, छह है तो और ज्यादा होगा। मतलब आकर्षण बढ़ेगा तो जो कक्षाएं हैं वो कक्षाएं क्या होंगी? सिकुड़ेंगी। सिकुड़ेंगी कक्षाएं। जब कक्षाएं सिकुड़ेंगी तो ये जो कक्षाएं हैं वो नाभिक की ओर क्या होंगी? खिंच जाएंगी। नाभिक की ओर क्या हो जाएंगी? खिंच जाएंगी, क्योंकि आकर्षण में तो क्या हो रही है? वृद्धि हो रही है। जब कक्षाएं आपस में खिंचेंगी तो परमाणु त्रिज्या है वो कम नहीं होगी। जैसे मान के चलो इसकी परमाणु त्रिज्या, अ, कुछ इस टाइप से है, है ना। अब इसमें आकर्षण ज्यादा है तो इसकी परमा जो है ना बाहरी कक्षा इसकी और पास खिंच जाएगी तो इसकी जो परमाणु त्रिज्या वो कम हो जाएगी। इसमें और ज्यादा खिंच जाएगी तो और कम हो जाएगी, इसमें और ज्यादा खिंच जाएगी तो और कम हो जाएगी। तो इस प्रकार से जो परमाणु त्रिज्या है वो क्या होगी? कम होगी। समझ रहे हो ना? ठीक है, तो अब इसको पूरा समझो, ठीक है, समझो। आवर्त में जब बाएं से दाएं चलते हैं तो परमाणु क्रमांक में वृद्धि होती है, होती है, किंतु कोषों की संख्या में कोई परिवर्तन नहीं होता। फलस्वरूप क्या होता है? जो नाभिक का आकर्षण है वो बाहरी कक्षा पे बढ़ता है। अब जब बाहरी कक्षा पे नाभिक का आकर्षण बढ़ता है तो जो नाभिक की बाहरी कक्षा है वो नाभिक की ओर खिंच जाती है, जिससे परमाणु त्रिज्या का मान बाएं से दाएं जाने पर घटने लगता है। समझ में आपको आ गया होगा। ये आपके सामने एग्जाम्पल है जो मैंने आपको समझाया, ठीक है। तो आप सिर्फ इतना कर लेना, इसको थोड़ा ज्यादा बड़ा, इससे कम, इससे, इससे कम, इससे, इससे कम, इससे, ऐसा अकेला आप इतना कर लेना। इसकी मैं पूरी थ्योरी यहां पर ला रहा हूं, आप स्क्रीनशॉट उसका ले लेना। तो थ्योरी इसकी क्या है उसको सुन लो, ठीक है। आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर परमाणु त्रिज्या घटती है, क्योंकि आवर्त में बाएं से दाएं चलने पर परमाणु क्रमांक में तो वृद्धि होती है, किंतु कोषों मतलब कक्षा की संख्या समान रहती है। पर समान रहती है, जिससे नाभिक का आकर्षण बाहरी कक्षा पर बढ़ता है। फलस्वरूप बाहरी कक्षा नाभिक की ओर खिंच जाती है, जिससे परमाणु त्रिज्या आवर्त में बाएं से दाएं चलने पर घटती है। तो ये दोस्तों आवर्त की आवर्तीता हुई कि आवर्त में परमाणु त्रिज्या क्यों कम होती है, ये आपको चीजें समझ में आ गई होंगी। तो दोस्तों आपको वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। दोस्तों अगली वीडियो में हम फिर मिलते हैं, तब तक के लिए thank you very much.